Hello everyone D U S O L की तरफ से मजबूरन एक नोटिस निकालना पड़ गया है यूनिवर्सिटी को और ये नोटिस इसलिए निकला है बिकॉज़ कल रात से ही एक फ़ेक नोटिस बहुत ज़्यादा स्प्रेड किया जा रहा था और आई रियली डोंट नो कि ये फ़ेक नोटिस स्प्रेड करने के पीछे मकसद क्या होते हैं। पहले मैं आपको फ़ेक नोटिस दिखा दूँ, उसके बाद आगे की बात करते हैं। ये देखिए, ये स्क्रीनशॉट कुछ बच्चों ने Instagram पे मुझे भी डीएम किया था और कुछ ये फेक व्हाट्सएप ग्रुप जो Telegram ग्रुप चलाने वाले लोग हैं, ये इस चीज़ को बढ़ावा देते हैं। इसमें क्या है कि इसमें लिखा गया है कि जो आपका 11 मार्च और 12 मार्च वाला एग्ज़ाम है वो भी कैंसिल हो गया है। बेसिकली इस नोटिस में यही लिखा गया है। और नोटिस लिखने वाले ने क्या करा है कि इसको इस तरीके से प्रेजेंट किया है कि ये रियल लगे, बट ये रियल कहीं से कहीं तक भी लग नहीं रहा है। पहले तो यहाँ पर रेफरेंस नंबर लिख दिया सोल प्रिंसिपल करके, ठीक है। सेकंड थिंग इसमें क्या लिखा है कि जो एग्ज़ाम 11 मार्च को होने वाला है और जो कल होने वाला है, इसका इस नोटिस का मतलब ये है कि ये नोटिस 11 मार्च को रिलीज़ करा गया है। मतलब इस नोटिस में जो बात लिखी गई है वो 11 मार्च को रिलीज़ करी गई है। वो क्यों? क्योंकि इसमें tomorrow that is twelfth March का वर्ड यूज़ करा गया है। अब भाई 11 मार्च को नोटिस आप रिलीज़ कर रहे हो और वो नोटिस बच्चों के पास 9 मार्च को आ रहा है, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? तो ये नोटिस बिल्कुल भी फेक है दोस्तों, और इस ऐसे नोटिस पर बिल्कुल भी विश्वास ना करें। और इसी नोटिस के चक्कर में डी यू एस ओ को एक अपना ऑफिशियल नोटिस निकालना पड़ गया कि ये देखा जा रहा है कि कुछ अनऑथराइज जो व्हाट्सएप ग्रुप है वो गलत इन्फॉर्मेशन फैला रहे हैं सेमेस्टर वन एग्ज़ाम के कैंसिलेशन के रिगार्डिंग। वो कम्प्लीटली फेक है। और जो फर्स्ट सेमेस्टर एग्जामिनेशन है स्टूडेंट के, वो जो भी शेड्यूल अब आपके एडमिट कार्ड में है उसी के अकॉर्डिंग होंगे। हाँ, ये बात बिल्कुल सच है, चार और पाँच मार्च वाला जो बीए प्रोग्राम और बीकॉम ऑनर्स का एग्ज़ाम है वो एस की गलती की वजह से कैंसिल हुआ है, ठीक है। कुछ बच्चों को मैसेज नहीं पहुँचे, जो टाइमिंग चेंज हुई उसको ठीक से मैसेज नहीं पहुँचाया गया, एडमिट कार्ड में टाइमली करेक्शन नहीं कराया गया, वो बिल्कुल आप उसके लिए एस को कटघरे में खड़ा कर सकते हो। बट खैर अब वो चीज़ हो चुकी है तो उस चीज़ को डिस्कस करने का कुछ फ़ायदा नहीं है। अब अब ये है कि जो आपका 11 मार्च से जो जो भी एग्ज़ाम है वो आपके एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंग रहेंगे, ठीक है, चाहे वो बीए प्रोग्राम का हो और बीकॉम ऑनर्स का हो। इसके अलावा बीए प्रोग्राम और बीकॉम ऑनर्स के अलावा बाकी सारे कोर्सेज़ के जो पेपर हैं वो आई थिंक एक ही पेपर अब आपका बचा होगा वैल्यू एडेड कोर्स का, वो आपका आपके एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंग ही होगा। इसमें एक बात साफ साफ लिखी गई है कि स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग का कोई भी व्हाट्सएप ग्रुप नहीं होता है, कोई भी व्हाट्सएप ग्रुप नहीं होता है। इसलिए आप सभी बच्चों को ये एडवाइस करी जाती है कि अगर आप किसी भी ऐसे अनऑथराइज व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो तो प्लीज़ अपना करियर ख़राब ना करें, उस व्हाट्सएप ग्रुप को लीव कर दें प्लीज़। और मैं अपनी तरफ से एक बात यहाँ कहना चाहूँगा, बहुत से व्हाट्सएप ग्रुप या Telegram ग्रुप ऐसे भी होंगे जो आपको सही इन्फॉर्मेशन देते हैं, सही जानकारी देते हैं। तो मैं ये बिल्कुल नहीं कहता कि आप उन व्हाट्सएप या Telegram ग्रुप से लीव करो। कहने का मतलब ये है कि ऐसे इन्फॉर्मेशन जो व्हाट्सएप या Telegram ग्रुप में आती है, ऐसा कोई नोटिस आ जाता है जो वेबसाइट पर ही अवेलेबल नहीं है, तो ऐसे नोटिस पर प्लीज़ विश्वास ना करें। और कोई भी ग्रुप में आप ऐड हो इतना ज़रूर समझ लें, एस की तरफ से कोई भी ऑफिशियल व्हाट्सएप ग्रुप आज तक कभी बनाया ही नहीं गया। इसके अलावा एक नोटिस और यहाँ पे क्लियर करने को आपको निकाला था एस ने।
इस examination notice of BA programme and BCom honours. इस नोटिस में साफ लिखा गया था कि जो 11 मार्च या उसके बाद के जो एग्ज़ाम है वो आपके एडमिट कार्ड के और डेट शीट के अकॉर्डिंग ही होंगे, ठीक है। बाकी इसके अलावा 4 मार्च और 5 मार्च वाला जो एग्ज़ाम है वो जब भी शेड्यूल करा जाएगा तो आप लोगों को इन्फॉर्म किया जाएगा। फ़िलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you.